नमस्कार साथियों, चलते रहो अपनी मंजिल के पथ पर। चलते चलते या तो मंजिल मिल जाएगी या आप चलना सीख जाओगे। तो चलिए आज का सफ़र आपके साथ शुरू करते हैं। भारत के संविधान में पहली बार किस वर्ष में संशोधन किया गया था? बताओ भाई, पहली बार बताइए कब संशोधन हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में। संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से ली गई है? बताओ भाई, ये प्रक्रिया किस देश से ली गई है? याद रखना, ये दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। कहाँ से ली गई है? दक्षिण अफ्रीका से। संविधान संशोधन की प्रक्रिया संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो याद रखना, वो है भाग 20। किस भाग में है? भाग 20 में वर्णित है। आज आपको संविधान संशोधन से संबंधित कुछ प्रश्न करवा रहा हूँ जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। बताइए, संविधान संशोधन किस अनुच्छेद में है? तो इसका अनुच्छेद है तीन सौ अड़सठ। याद रखना, तीन सौ अड़सठ। भारतीय संविधान में संशोधन की पहल कहाँ से शुरू की जा सकती है? बताओ, संशोधन की पहल कहाँ से शुरू की जा सकती है? तो याद रखना, संसद के किसी भी सदन से शुरू कर सकते हो। भारतीय संविधान के लिए प्रथम संशोधन विधेयक कब लाया गया था? बताओ भाई, कब लाया गया था? तो याद रखना, उन्नीस सौ इक्यावन में लाया गया था। कब लाया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन में। भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची किसके द्वारा परिवर्तित हुई थी? बताओ, किसके द्वारा परिवर्तित हुई थी? वो हुई थी पहला संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा। भारत के किस संवैधानिक अधिनियम में मतदान करने की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की की गई थी? तो वो है इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम है। कौन सा है? इकसठवां है। बताइए, ये इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम किस वर्ष हुआ था? बताओ भाई, किस वर्ष हुआ था? याद रखना, अठारह सौ नवासी में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ नवासी में। किस संविधान संशोधन अधिनियम को मिनी संविधान कहा जाता है? तो वो कहते हैं बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम जो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। किस संविधान संशोधन के अंतर्गत दिल्ली नेशनल कैपिटल क्षेत्र बना है? तो वो है उन उनहत्तरवां संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। विधानसभा में किसी दल के निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर प्रतिबंध किस संविधान संशोधन द्वारा लगाया गया है? तो याद रखना, वो है बावनवां संविधान संशोधन। भारत में नागरिकों के मौलिक अधिकारों में संशोधन कौन कर सकता है? बताओ भाई, कौन कर सकता है? तो ये अधिकार सिर्फ केवल संसद को है। किसको है? सिर्फ संसद को ही है।
किस संविधान संशोधन द्वारा प्रथम अनुसूची में परिवर्तन करने बेरूबाड़ी खुलना क्षेत्र पाकिस्तान को दिया गया था? वो था नवा संविधान संशोधन 1960 में हुआ था। किस संविधान संशोधन में लोकसभा के सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई थी? तो याद रखना वो है इकतीसवां संविधान संशोधन। किस संविधान संशोधन में उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु 60 से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी गई थी? तो वो है पंद्रहवां संविधान संशोधन जो उन्नीस में हुआ था। किस संविधान संशोधन में संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष, समाजवादी और अखंडता ये शब्द जोड़े गए थे? तो ये है बयालीसवां संविधान संशोधन जो 1976 में हुआ था। बताइए शिक्षा का अधिकार किस वर्ष मौलिक अधिकार के रूप में लागू हुआ? तो 1 अप्रैल 2010। किस वर्ष हुआ? 1 अप्रैल 2010। किस संविधान संशोधन में भारतीय नागरिकों के लिए 10 मूल कर्तव्य को जोड़ा गया था? याद रखना ये बयालीसवां संविधान संशोधन है जो 1976 में हुआ था। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को छह वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया था? तो वह है चवालीसवां संविधान संशोधन। कौन सा है? चवालीसवां। किस संविधान संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की सूची से हटाकर कानूनी अधिकार का दर्जा प्रदान किया गया था? याद रखना चवालीसवां संविधान संशोधन 1978 में हुआ था। कब हुआ था? 1978 में हुआ था। आइए आगे बढ़ते हैं और कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला से आपको मिलवाते हैं। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा स्वतंत्रता के मौलिक अधिकारों की संख्या सात से घटाकर छः किया गया? तो याद रखना वो है चवालीसवां संविधान संशोधन। कौन सा है? चवालीसवां संविधान संशोधन है। किस संविधान संशोधन में पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? बताओ भाई, संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया वो कौन सा संविधान संशोधन है? याद रखना तिहत्तरवां संविधान संशोधन है जो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। किस संविधान संशोधन में लोकसभा के सदस्य की संख्या अधिकतम 545 निश्चित की गई थी? यह भी बताया था। बताइए सभी लोग, इकतीसवां संविधान संशोधन 1973 में। किस संविधान संशोधन के अनुसार नीति निर्देशक तत्वों को प्रभावी करने के लिए मूल अधिकारों में संशोधन किया गया? तो याद रखना बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में हुआ था। किस संविधान संशोधन द्वारा अरुणाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा प्रदान किया गया? तो वो है पचपनवां संविधान संशोधन जो 1986 में हुआ था। किस संविधान संशोधन में लोकसभा एवं विधानसभा की सीटों की संख्या में सन 2026 तक कोई परिवर्तन नहीं करने की व्यवस्था की गई? वो है चौरासीवां संविधान संशोधन 2001। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।